सभी राज्यों की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम पाँच बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो को पूरा देख करके जाना। सबसे पहले आंगनबाड़ी केंद्रों में गर्मी के कारण कुछ बदलाव किए गए हैं, उनके समय में परिवर्तन कर दिया गया है। तो आइए देखते हैं कि अब आंगनबाड़ी केंद्र गर्मी के चलते कितने बजे से कितने बजे तक संचालित किए जाएंगे, जिसको लेकर के एक नया नया आदेश सबसे पहले जो देखने को मिला है वो मध्य प्रदेश के धार जिले में देखने को मिला है। बात करें अगर उत्तर प्रदेश की तो यूपी में अभी बदलाव का कोई आदेश नहीं है, लेकिन संभवतः जिस तरीके से गर्मी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है तो जल्द ही शायद अन्य राज्यों में भी इसी तरीके से संचालन देखने को मिले। फिलहाल यहाँ पर सुभाष जैन जिला कार्यक्रम अधिकारी हैं मध्य प्रदेश के धार जिले में। इन्होंने 15 मार्च को एक आदेश निकाला है। इस आदेश में उन्होंने साफ शब्दों में लिखा भी है कि वर्तमान में गर्मी को देखते हुए आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों की सुरक्षा और स्वास्थ्य को भी ध्यान में रखते हुए जिले धार के अंतर्गत संचालित समस्त आंगनबाड़ी केंद्र के समय में परिवर्तन करने संबंधी आवश्यक निर्देश प्राप्त होने से आंगनबाड़ी केंद्र का जो संचालन है वो समय प्रातः आठ बजे से दोपहर के बारह बजे तक नियत किया जाता है। यानी अब आंगनबाड़ी केंद्र मध्य प्रदेश के धार जनपद में गर्मी के कारण सुबह आठ बजे से खुलेंगे और बारह बजे तक चलेंगे। बारह बजे तक चलने का मतलब ये है कि आठ बजे से बारह बजे तक बच्चों की पढ़ाई लिखाई वाला काम होगा, यानी बच्चे बारह बजे तक रहेंगे। बारह बजे आंगनबाड़ी के बच्चे यानी तीन से छः वर्ष के बच्चे, उनकी छुट्टी कर दी जाएगी। उसके बाद आंगनबाड़ी बहन घर नहीं जाएंगी। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका वो केंद्र पर रिकॉर्ड संधारण, गृह भेंट ये वाले कार्य भी करेंगी। इसके लिए समय दोपहर यहाँ पर लिखा गया है आठ बजे से शाम के तीन बजे तक केंद्र को संचालित करेंगी, यानी उपस्थित रहेंगी। तो आंगनबाड़ी बहनों की अगर बात की जाए कि वो कितने बजे से कितने बजे तक सेंटर पर रहेंगी, तो वो तीन बजे तक दोपहर के सेंटर पर रहेंगी, बारह बजे छुट्टी हो जाएगी। उसके अलावा भी आप देख रहे हैं कि तीन घंटे एक्स्ट्रा उनको वहां पर देने होंगे। लिखा है, अतः परियोजना अधिकारी समस्त उपरोक्तानुसार आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन करवाना सुनिश्चित करें।
यह परिवर्तन अत्यधिक गर्मी पड़ने तक प्रभावशील रहेगा। उसके बाद आंगनबाड़ी केंद्र संचालन का समय पूर्ववत ही रहेगा। तो यहाँ पर यह आदेश कब तक रहेगा? जब तक भीषण गर्मी रहेगी तब तक आंगनबाड़ी सेंटर का जो समय है वो आठ बजे से बारह बजे बच्चों के लिए, और उसके बाद बारह से फिर एक, दो और तीन, इस इतने समय तक आंगनबाड़ी बहन तीन बजे तक सेंटर पर रहेंगी, जिसमें वो अपने अभिलेख रिकॉर्ड वो सब सही करेंगी, अपना जो भी काम है कर, करेंगी बैठ करके, और गृह भ्रमण वाले जो काम हैं उनको भी उसी टाइम के अंदर वो करेंगी गृह भेंट करके। लेकिन सवाल ये उठता है कि दोपहर बारह बजे के बाद एक बजे, दो बजे और तीन बजे, ये ऐसा समय है कि हर कोई अपने घरों में आराम करता है, सो जाता है। अब ऐसे समय पर आंगनबाड़ी बहन किसी लाभार्थी के घर गृह भ्रमण करने कैसे जाएंगी? अब दोपहर में हर कोई सोता है तो वो वहां क्या गृह भ्रमण करने पहुंचेंगी? तो कहीं ना कहीं लोगों को भी दिक्कतें इस बात से होंगी। खैर, आप लोग इस बारे में अगर कोई विचार रखते हैं, हमारी बात से सहमत हैं, तो कमेंट में अपने विचारों को भी जरूर रखना। इधर बात करें एक और जानकारी की, जो कि यहाँ पर पोलियो से रिलेटेड है। भारत को पोलियो मुक्त प्रमाण पत्र मिलने पर खुशी जताई गई है और ये कोई नई बात नहीं है कि अभी-अभी पो-, पोलियो से जो है भारत मुक्त हुआ हो। दस वर्ष हो चुके हैं। आपको बता दें कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भारत को पोलियो मुक्त प्रमाण पत्र मिलने की दसवीं वर्षगांठ पर चिकित्सा अधीक्षक ने समस्त स्टाफ और बच्चों को मिष्ठान वितरण किया है। तो ये दसवीं वर्षगांठ थी, अब दस वर्ष हो चुके हैं भारत को पोलियो मुक्त हुए। अच्छी बात यह है कि उसके बाद से केस सामने नहीं आए, ये सबसे बड़ी और खुशी की बात है। सत्ताईस मार्च दो हज़ार चौबीस को भारत को पोलियो मुक्त हुए दस वर्ष हो चुके हैं। डब्ल्यू एच ओ द्वारा भारत को पोलियो मुक्त प्रमाण पत्र मिलने की दसवीं वर्षगांठ पर कोर एडरा ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र समेत स्कूलों और मदरसों में कार्यक्रम आयोजित किए, जिसमें बच्चों ने वर्षगांठ को धूमधाम से मनाया। गांव मीरापुर के प्राथमिक विद्यालय व मदरसा गुलशन रजा ने भी बच्चों ने वहां पर भी रैली निकाली है। गांव समोदिया के प्राथमिक विद्यालय व मदरसा जामिया मिल्खा खानम के मदरसा अनवारुल वगैरह उल उलूम के बच्चों ने भी चित्रकला में बताया गया कि प्रतिभाग किया। महिलाओं की गोष्ठी का आयोजन किया गया। इस दौरान बीएमसी के जो है एच खान, उन्होंने कहा है कि पोलियो से मुक्त भारत की एक बड़ी उपलब्धि है जिसे हमें बनाए रखना है। पाँच वर्ष तक बच्चों के जो बच्चे हैं उनको पोलियो की खुराक जरूर पिलानी है और इस अभियान को सफल बनाने वाले धर्म गुरु, अध्यापक, प्रभावशाली व्यक्ति, प्राइवेट चिकित्सक, इन सब का शुक्रिया भी अदा किया गया है जिनके सहयोग से भारत ने पोलियो मुक्त होने में सफलता प्राप्त की है। चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर दिवेश चौधरी ने समस्त स्टाफ को मिठाई का वितरण किया। चिकित्सक नितिन दत्त शर्मा, और फार्मासिस्ट मनोहर लाल, ऐसे और भी कई लोग हैं जो वहां पर मौजूद रहे हैं। खैर आगे चलते हैं, कुछ और ज़रूरी बातें और ज़रूरी ज़रूरी जानकारियां इस वीडियो में आपको देते हैं। निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ से आपके निदेशक सरनीत कौर ब्रोका जी ने 21 मार्च को ये आदेश निकाला। समस्त डीपीओ, प्रभारी डीपीओ को ये लेटर भेजा गया है कि लोकसभा सामान्य निर्वाचन 2024 के दृष्टिगत समस्त शासकीय कार्यालय से नेताओं की तस्वीर हटाने के संबंध में, तो आंगनबाड़ी बहनों, आपका अगर आंगनबाड़ी सेंटर है वहां पर अगर किसी नेता मंत्री की फोटो रखी है तो उनको हटा दें। जो भी ऑफिस वगैरह हैं उनमें भी हटाने के लिए ही ये बात यहाँ पर निदेशालय से कह दी गई है। और शायद ऑल इंडिया ने भी इसको 21 तारीख के बाद चैनल पर दिखाया भी था। इस बारे में मैंने बताया भी था कि अब आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है, तो ऐसे में कोई भी जो कार्यालय हैं सरकारी शासकीय कार्यालय, इनमें माननीय राष्ट्रपति, राज्यपाल, इनकी तस्वीर को छोड़ करके बाकी किसी भी मंत्री, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे मुख्यमंत्री हो या अन्य कोई मंत्री हो, उन सब की फोटो जो है हटाई जाएंगी। केवल राष्ट्रपति और राज्यपाल की फोटो रह सकती है। साथ ही यहाँ पर ये सब बातें लिखी गई हैं, तो कृपया इस मामले में ध्यान दिया जाए। इसीलिए जो पॉलीथीन है उसमें राशन वितरण के लिए भी रोक लगा दी गई है निदेशालय से। रीमा बहन बस्ती से है, देखो उन्होंने भी अपने वहां से एक ये मैटर भेजा, मानदेय का बजट खत्म हो गया क्या? तो मानदेय का देखो बजट बजट नहीं खत्म हुआ है। मानदेय से रिलेटेड सुबह दोपहर में जानकारियां दी गई हैं और कुछ बहनों का आया है, अतिरिक्त मानदेय पीएलआई प्रोसेस में लगा है, जैसा कुछ होगा फिर हम आपको बता देंगे। सर्वेश कुमारी बहन पीलीभीत से हैं और उन्होंने अपने वहां पीलीभीत से अपने वहां अन्नप्राशन कार्यक्रम मनाया था, फोटो भेजी थी। अंजू कासगंज से हैं, उन्होंने एक फोटो एक ये मैसेज भेजा है कि भैया जी कासगंज में मानदेय कब आएगा, हम बहुत परेशान हैं, किराए के मकान में रहते हैं, मार्च का महीना पूरा जो है यहाँ पर नहीं हुआ है, तो फरवरी माह का मानदेय तो सरकार को देना चाहिए। तो बिल्कुल फरवरी महीने का मानदेय देना चाहिए था और वही नहीं आया है, उसी की मांग की जा रही है। और मार्च अभी पूरा ही नहीं हुआ है तो मार्च महीने की मांग आखिर कौन करेगा। प्रमिला जी वाराणसी से हैं और उन्होंने कहा है कि वाराणसी में भी पैसा फरवरी का नहीं आया। मेनका जी उन्नाव से हैं, उन्होंने भी कहा है उन्नाव जिले में जो है मेनका शुक्ला हूँ सफ़ीपुर से, और भैया जी मेरे यहाँ अभी सैलरी नहीं आई है। तो अभी बहन बहुत से जगह नहीं आई। दीपमाला श्रावस्ती से हैं, इन्होंने भी कहा है कि हमारे श्रावस्ती जिले में भी मानदेय नहीं आया है। न्यूज सुनते हैं हर जगह मानदेय आ रहा है और हम लोगों का मानदेय मंगवाने का कष्ट करें। साथ ही साथ अंजू देवी फतेहपुर से हैं, इन्होंने एक मैसेज भेजा है, सीडीपीओ मलवा फतेहपुर से दो मार्च को एक ये लेटर जारी हुआ था, आंगनबाड़ी बहनें, सहायिका बहनें और मिनी बहनें, इन सभी बहनों का बीमा योजना के से उनको आच्छादित करने के बारे में ये लेटर था। और वही दो बीमा, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इन दोनों योजनाओं में आंगनबाड़ी बहनों के खातों से पैसे भी कटते हैं और उसका प्रीमियम देना पड़ता है। अब रही बात यहाँ पर किसी भी बहन को अभी तक लाभ मिलने की, तो ऐसा तो कोई मेरी नज़र में नहीं है जिसको ये लाभ अभी तक मिला हो। पैसे कटने की जानकारियाँ तो कई बहनों के अकाउंट से आती रही हैं। अब आगे मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये तो वक्त बताएगा। मैं कोई बाबा जी तो हूँ नहीं जो मैं अंतर्यामी हूँ, अगर मैं बता दूँ कि फ्यूचर में क्या होगा तो बहनों फ्यूचर का तो आगे ही पता चलेगा। लेकिन ये कई चीज़ें ठीक नहीं लगती हैं कि इतने कम पैसों में बहनों को जो है नौकरी पर रखा गया, उसमें से भी पैसे इन तरह से काटे जा रहे हैं आगे योजनाओं का लाभ देने के चक्कर का हवाला देते हुए। अब ऐसे में बेशक आगे मिले ना मिले कौन जाने, लेकिन जीते जी अभी उनको ज़रूरत है तब भी पैसे काम नहीं आ पा रहे। कुसुमलता मथुरा से, उन्होंने मथुरा से ये जानकारियाँ भेजी हैं। सरकार को ध्यान देना चाहिए बहनों के मानदेय वृद्धि पर, कुछ ऐसा मानदेय देना चाहिए जिससे परिवार के खर्चे चल पाएँ। कुसुम सिंह गाजीपुर से हैं, उन्होंने गाजीपुर से एक ये जानकारी भेजी कि हमारे यहाँ जो है हमारा आंगन हमारे बच्चे कार्यक्रम मनाया गया, जिसमें मुझे जनपद स्तर पर डीपीओ और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के द्वारा ये कुछ उनको प्रशस्ति पत्र टाइप से दिया गया। सीता आगरा से हैं और उन्होंने राशन वितरण किया है, फोटो ऑल इंडिया को भेजी है। बेबी गाजीपुर से हैं, उन्होंने उनके वहाँ पर भी इसी तरीके से प्रशस्ति पत्र बस पकड़ा दिए गए हैं और मानदेय वृद्धि जैसा कुछ भी देखने को नहीं मिला। उन्होंने कहा भी है कि यहाँ पर कार्यकर्ती बेबी सिंह और आ, मुझे ये पुरस्कार मिला है जो अच्छा काम किए हैं, लेकिन पैसा नहीं बढ़ा रहे हैं, सिर्फ ये प्रशस्ति पत्र देकर के आखिर क्या होगा। और निर्मला जी फतेहपुर से हैं, उन्होंने अपने वहाँ से एक ये फ़ोटो भेजी है। साथ ही मंजुला मुजफ्फरनगर से हैं, उन्होंने अपने वहाँ से ये फ़ोटो भेजी हैं। गायत्री बलरामपुर से हैं, उन्होंने अपने यहाँ से कुछ ये फ़ोटो भेजी हैं। और आगे ले चलें तो आज के इस वाले वीडियो को, और इसमें हम आपको आंगनबाड़ी भर्ती के विषय में भी कुछ कमेंट दिखाना चाहेंगे और आंगनबाड़ी भर्ती पर विजिट करना चाहेंगे। तो देखिएगा यहाँ पर ये आंगनबाड़ी भर्ती के बारे में आप सबको पहले से भी हम कई बार बता चुके हैं, लेकिन फिर एक बार अवगत कराएंगे कि जिनको भी आंगनबाड़ी भर्ती के लिए अप्लाई करना है तो वो अपना जो है यहाँ पर इस थ्री डॉट पर आएँ, इसमें रजिस्टर वाला ऑप्शन मिलता है, इस पर टच करें और इसके बाद आपका ये खुल जाएगा और यहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जो भी जिला परियोजना में अगर कोई जगह खाली होगी तो यहीं से शायद आपका वो दिखेगा। साथ ही बात करें वेलकम टू आंगनबाड़ी जो है भर्ती को लेकर के एक रीड मोर का ऑप्शन यहाँ मिलता है। इसमें कुछ चीज़ें दर्शाई गई हैं कि कैसे क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पर जब आप आएंगे तो महिला बाल विकास मंत्रालय और ये सब बातें यहाँ पर लिखी हुई मिल जाएंगी। निदेशक का पद और उनसे नीचे के सभी पद, वो सब कैसे कैसे पूरा विभाग कार्य करता है, वो सब बातें यहाँ पर लिखी गई हैं। तो तीन निदेशक, अपर निदेशक, प्रशासन संयुक्त निदेशक, अपर निदेशक वित्त वाले और विधि वाले, इस तरह से तीन चीज़ें दर्शाई गई। विभाग के लाभार्थी जो हैं वो दर्शाए गए हैं इस वेबसाइट पर कि कौन-कौन से लाभार्थी होते हैं और उनको क्या-क्या चीज़ें उनसे जुड़ी हैं। विभाग द्वारा जैसे गर्भवती महिलाएं हैं, अनुपूरक पोषाहार इनको दिया जाता है, स्वास्थ्य और पोषण परामर्श इनको दिए जाते हैं, धात्री माताओं को भी सेम चीज़ें, छः माह से तीन वर्ष के बच्चे, इनका वजन लेना, इनकी वृद्धि निगरानी करना, अनुपूरक पोषाहार का वितरण करना, तीन से छः वाले बच्चे इनका भी वजन लेना, वृद्धि निगरानी करना, अनुपूरक पोषाहार का वितरण करना, किशोरी बालिकाओं में अनुपूरक पोषाहार वितरण, स्वास्थ्य पोषण परामर्श देना, व्यक्तिगत और स्वच्छता परामर्श, ये सब बातें यहाँ पर लिखी गई हैं। तो कुल मिलाकर के ऐसी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर अलग-अलग रूप में भी इस वेबसाइट पर मिल जाएंगी और यहीं से आंगनबाड़ी भर्ती के फॉर्म अप्लाई होते हैं। और ये वेबसाइट का नाम पहले भी बताया था, आंगनबाड़ी भर्ती, यू, जो है, यूपी आंगनबाड़ी भर्ती, ऐसे ही करके आपको मैंने बताया था। अब देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं जनपदों की, कौन-कौन से ज़िले में भर्ती इस समय एक्टिव हैं या आप वहाँ पर अगर रहते हैं उस जनपद में तो फॉर्म भर सकते हैं। कौन से जगह पर परि-, परियोजना में पद खाली है कि नहीं, इस बात के लिए आप अपने परियोजना ऑफिस चले जाओ आंगनबाड़ी वाले, वहाँ से जानकारी ले लो। मुजफ्फरनगर का लास्ट डेट एक अप्रैल, शामली का दो अप्रैल, एटा का, अ, जो है एक अप्रैल, चित्रकूट का बारह अप्रैल, बागपत का दो अप्रैल, हाथरस का तीन अप्रैल, पीलीभीत का दो अप्रैल, लखनऊ का एक अप्रैल, संभल का तीन अप्रैल, अमरोहा का पाँच अप्रैल, कौशाम्बी का एक अप्रैल, प्रतापगढ़ का दस अप्रैल, सीतापुर का सोलह अप्रैल, मेरठ का चार अप्रैल, हापुड़ का तीन अप्रैल, औरैया का चार अप्रैल, श्रावस्ती का चार अप्रैल, मऊ का चार अप्रैल, रायबरेली का तीन अप्रैल, कासगंज का चार अप्रैल, बदायूं का चार अप्रैल, सोनभद्र का पाँच अप्रैल, मिर्जापुर का दस अप्रैल, गाजियाबाद का पाँच अप्रैल, खीरी का चार अप्रैल, फतेहपुर का चार अप्रैल, भदोही का पाँच अप्रैल, बरेली का दस अप्रैल, अलीगढ़ का चौदह अप्रैल, अयोध्या का पाँच अप्रैल, महाराजगंज का पाँच अप्रैल, इटावा का दस अप्रैल, शाहजहाँपुर का छः अप्रैल, चंदौली का पाँच अप्रैल, संत कबीर नगर का पाँच अप्रैल, बस्ती का एक अप्रैल, ललितपुर का पाँच अप्रैल, बिजनौर का पंद्रह अप्रैल, मथुरा का पाँच अप्रैल, फर्रुखाबाद का पाँच अप्रैल, गौतम बुद्ध नगर का पाँच अप्रैल, रामपुर का तीन अप्रैल, उन्नाव का चार अप्रैल, कानपुर नगर का छः अप्रैल। इस तरह से इतने ज़िले हैं जहां पर यूपी के भर्तियां भी चल रही हैं और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे, जैसे कौन से लोग आवेदन करें, इन बातों का ध्यान रखें, वही सब बातें। और रही बात और भी कुछ चीज़ों की, तो वो भी आपको इस पर जब आप ध्यान देंगे, कुछ जो भर्ती से रिलेटेड कुछ नए नए आदेश आए थे वो सब भी चीज़ें हैं, जैसे कि आंगनबाड़ी वैकेंसी का जो जियो आया था, जो शासनादेश आया था उस वो 21 मार्च 2023 वाला, वो भी आप यहीं से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। ये ऑप्शन आपको मिल जाता है, ये वाला, ये 21 मार्च का जो है डाउनलोड करने वाला वही है। बाकी और भी कुछ चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप इन सब चीज़ों को यहाँ से आसानी से देख पाएंगे। साथ ही आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। धन्यवाद।